नमस्कार दोस्तों, exam preparation में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग डे वाइज सीरीज में पढ़ेंगे भारत की मिट्टियाँ। इसमें मिट्टियों के प्रकार, उनका क्षेत्रफल और उनसे रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो सब कुछ देखेंगे। डे वाइज सीरीज में रेगुलर आप देख सकते हैं, आप UP PCS की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर RO ARO, या इसके साथ आप apar niji sachiv की भी प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो कंप्लीट जीएस के लिए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण क्लास है जो दोपहर एक बजे रेगुलर आती है। और इसके साथ साथ RO ARO 2023 के लिए रात को नौ बजे previous year question series चल रही है जो कि मैं सब्जेक्ट वाइज कंप्लीट करा रही हूँ। तो ये हो गई कोर्स से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रकार है मिट्टी के प्रकार में भूसर और भूरी मृदा। इसका क्षेत्रफल देखिए 3.6 हेक्टेयर मिलियन हेक्टेयर में फैली हुई है ये मृदा। इसका परसेंटेज है 1.09% में फैली हुई है और इसका मिश्रण देखेंगे तो लौह ऑक्साइड होता है। लौह ऑक्साइड होने की वजह से भूरी या फिर भूसर, भूरी मृदा या फिर भूसर मृदा बोल रहे हैं। अब इसका क्षेत्र देखिए राजस्थान और गुजरात वाले क्षेत्र में होती है। यहाँ पर फसलें कौन-कौन सी होंगी, अब आप याद कीजिए राजस्थान और गुजरात का क्षेत्र है, यहाँ पर क्या प्रोडक्शन होता है, तो कपास और तेली बीज जितने हैं वो यहाँ पर पाए जाएंगे। ये फसलें इस मृदा के लिए उपयुक्त हैं। आगे देखते हैं लैटेराइट मिट्टी। ये क्षेत्रफल में 12.2 मिलियन हेक्टेयर में फैली हुई है India में और इसका परसेंटेज है 3.70। मिश्रण की बात करते हैं। अब इसमें देखिए लोहे और एल्यूमिनियम की प्रचुरता होती है, नाइट्रोजन, पोटास और पोटेशियम, चूना और जैविक तत्वों की कमी होती है। तो आपको ये भी याद रखना है इसमें कौन सी चीज़ अधिकता में है, कौन सा तत्व कम है, क्योंकि ये भी प्रश्न पूछा जाता है। क्षेत्र इसका क्या है लैटेराइट मिट्टी का, तो ये पश्चिमी घाट में, पूर्वी घाट, राजमहल की पहाड़ी, सतपुड़ा विंध्य वाला क्षेत्र, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और असम की उत्तरी कछार पहाड़ियाँ जो हैं वहाँ पर, और मेघालय की गारो पहाड़ियों पर। ये क्षेत्र है लैटेराइट मिट्टी का और इम्पॉर्टेंट है, ये आपको याद भी रखना है। इसका क्षेत्र देख लीजिए। अब यहाँ पर फसलें कौन-कौन सी उगाई जा सकती हैं, देखिए चावल है, रागी है, गन्ना और काजू, ये इस क्षेत्र के लिए उपयुक्त फसलें हैं। अगला देखिए करेवा मिट्टी है। अब ये करेवा बहुत बार अलग से प्रश्न पूछा जाता है कि करेवा मृदा कहाँ पाई जाती है और किस प्रकार की फसल के लिए उपयोगी है। तो यहाँ पर देखिए स्तनधारियों के जीवाश्म और पीट जो होते हैं पाए जाते हैं। कश्मीर घाटी, जम्मू के डोडा जिले की भद्रवाह घाटी, ये इसका क्षेत्र हो गया। यहाँ पर सबसे ज़्यादा केसर का प्रोडक्शन होता है, केसर की फसलें उगाई जाती हैं। इसके बाद आपको याद रखना है बादाम, सेब, अखरोट और बागान। देखिए कश्मीर घाटी और जम्मू वाली जगह पे है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आपको फसलें भी ध्यान में रखनी होंगी कि कौन-कौन सी हो सकती हैं। तो करेवा किस लिए फेमस है, कश्मीर घाटियों में ऐसी मृदा पाई जाती है और यहाँ पर केसर का प्रोडक्शन या केसर की फसलों के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। अब देखिए पर्वतीय मृदा।
पर्वतीय मृदा लगभग 18.2 मिलियन हेक्टेयर में फैली हुई है और इसका परसेंटेज 5.51 है, ठीक है। अब मिश्रण में देखिए इसमें अम्लीय और ह्यूमस की कमी होती है, अम्ल और ह्यूमस की कमी पाई जाएगी इस पर्वतीय मिट्टी में। हिमालय का मध्य अक्षांशीय क्षेत्र देखिए यहाँ पर इस क्षेत्र में आएगा। असम के क्षेत्र में पर्वतीय मिट्टी पाई जाएगी। दार्जिलिंग, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर, जहाँ तक भी हिमालय का विस्तार है उस हर जगह, उस हर क्षेत्र में पर्वतीय मृदा पाई जाएगी। यहाँ पर आप देखेंगे फसलें कैसी होंगी तो मक्का, चावल, लेग्यूम्स, चारा, बागान, ये सारी फसलें इस तरह की मृदा के लिए उपयुक्त हैं। तो आपने ये देखा भूसर या भूरी मृदा, लैटेराइट, करेवा और पर्वतीय। अब बढ़ते हैं आगे। अब देखिए मरुस्थलीय मिट्टी के बारे में। ये 14.6 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्रफल में फैली हुई है। इसका परसेंटेज है 4.42 परसेंट, ठीक है, इतने क्षेत्रफल में ये फैली हुई है। अब इसमें घुलनशील नमक की उच्च प्रतिशतता पाई जाएगी। निम्न जैविक तत्व कैल्शियम कार्बोनेट की प्रतिशतता में अंतर होगा। इसका क्षेत्र क्या है मरुस्थलीय मृदा? जहाँ पर वर्षा कम है, ठीक है, वहाँ पर मरुस्थलीय मृदा होगी। कहाँ पर? राजस्थान, पश्चिम अरावली, उत्तरी गुजरात, सौराष्ट्र, कच्छ, हरियाणा का पश्चिमी भाग, दक्षिण पश्चिम पंजाब। यहाँ पर आप देखते हैं वर्षा की मात्रा बहुत ही कम है। तो यहाँ पर कैसी मृदा है? मरुस्थलीय। अगर मरुस्थलीय मृदा होगी तो याद आपको क्या रखना है, पर फसलें कैसी होंगी? बाजरा हो गया, दालें, ज्वार और एलोवेरा, जिसमें भी कम पानी लगे ऐसी फसलें यहाँ पे होंगी, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर क्या है, वर्षा की मात्रा कम है, मृदा में भी पानी कम है, मरुस्थलीय मृदा है, ठीक है, तो जो भूमिगत जल है उसका स्तर भी बहुत नीचे है, तो फसलें भी वैसी होनी चाहिए जिनमें पानी की मात्रा कम हो, तो वो मरुस्थलीय मृदा के लिए उपयुक्त हो जाएंगी। फसलें कैसी? बाजरा, दालें, ज्वार और एलोवेरा और जैसे कम पानी वाली फसलें हो गई। नेक्स्ट है लाल और काली मिट्टी। ये लाल मिट्टी की बात हो रही है, seventeen point eight percentage, seventeen point eight million hectare में फैली हुई ये मिट्टी। और इसका जो भाग देखेंगे ये है बुंदेलखंड के आइसोलेट भाग, राजस्थान और गुजरात में पूर्वी अरावली, मतलब लाल और काली मिक्स है ये। यहाँ पर देखेंगे ये मक्का, बाजरा, ज्वार, बाजरा, दालें, तेली बीज, ये सारे, मतलब मक्का, बाजरा, दालें, ये सब यहाँ पर होंगे। तो आपको क्षेत्र भी देखना है, ये वही वाला क्षेत्र राजस्थान गुजरात वाला, पानी की कमी यहाँ पर भी, और उसी प्रकार के यहाँ पर फसलें हैं। अब अंतर पर्वतीय देखिए 5.7 मिलियन हेक्टेयर में मृदा फैली हुई है और इसका जो परसेंटेज है वो 1.73 है। प्राकृतिक क्षारीय मिट्टी होती है नेचर में। जम्मू कश्मीर से असम तक का जो झेलम और सिंधु घाटी का अंतर पर्वतीय तराई क्षेत्र है वहाँ पर ही होगा। और जहाँ पर भी तराई क्षेत्र होगा वहाँ पर चावल बहुत अच्छे से होता है, चावल की फसल बहुत उपयुक्त रहती है इस क्षेत्र के लिए।
अब हिम क्षेत्र में देखिए 4.0 मतलब 4 मिलियन हेक्टेयर में फैला हुआ ये हिम क्षेत्र और इसका परसेंटेज है 1.21 परसेंट। बर्फ़ और हिमानी से ढकी हुई रहती है, जैसे कि महान हिमालय का क्षेत्र काराकोरम, लद्दाख, जास्कर। अब आप खुद ही सोचिए, वर्ष भर तो बर्फ़ से ही ढका हुआ है तो यहाँ पर कैसे कृषि हो सकती है? तो कृषि या किसी भी प्रकार की फसल उगाई नहीं जा सकती यहाँ पर, कृषि के लिए अनुपयुक्त है। अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट काली, जिसको रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं। पहला तो प्रश्न यही आता है कि रेगुर मिट्टी को किस नाम से, मतलब काली मिट्टी को और किस नाम से जानते हैं, माफ़ कीजिएगा। तो रेगुर भी एक ऑप्शन होता है। आंतरिक रूप से इसे उष्ण कटिबंधी चर्नोजेम्स के रूप में जाना जाता है। ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है। 49.8 मिलियन हेक्टेयर में परसेंटेज याद रखना है 15.09, क्योंकि इससे आपको पता लगेगा कौन सी मिट्टी किस परसेंटेज में पाई जाती है। तो सबसे ज़्यादा कौन है, फिर उससे कम कौन है, मतलब अवरोही क्रम में भी लगा सकते हैं, आरोही क्रम में भी, कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है और कौन सी कम, ऐसा भी पूछा जाता है। अब यहाँ पर देखेंगे लोहा, चूना, कैल्शियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम की अधिकता होगी। तो कमी देखिए किस तत्व की होगी, नाइट्रोजन, फास्फोरस और जैविक तत्व की कमी होगी। अधिकता किसकी है, लोहा, चूना, कैल्शियम, पोटेशियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, ये सब अधिक मात्रा में है, कम है नाइट्रोजन, फास्फोरस तत्व की कमी। अब आगे देखते हैं इसका क्षेत्र क्या है, गुजरात, महाराष्ट्र, पश्चिमी एमपी, यूपी में भी है, आंध्र प्रदेश है, कर्नाटक है, तमिलनाडु है, राजस्थान है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड से राजमहल तक, ये सारे क्षेत्र है काली या फिर रेगुर मिट्टी के। ठीक है, अब यहाँ पर कपास सबसे ज़्यादा उगाया जाता है, काली मिट्टी सबसे उपयुक्त है कपास के लिए, तो इसको कपासी मिट्टी के नाम से भी जानते हैं क्योंकि कपास के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी काली मिट्टी है। इसके साथ साथ दालें, ज्वार, बाजरा, लिनसीड, अरंडी, तंबाकू, गन्ना भी यहाँ पे बहुत अच्छे से होता है, मसाले, फल और सब्जियाँ, ये आपको याद रखना है। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट है लवड़ी या फिर छारी, जिन्हें रेह, कालर, असर, रारुर, थूर, कापी, चोपन, इन सभी नामों से जाना जाता है अलग अलग जगह पे। तो आपको ये भी रेह कलर के नाम से आपको याद आ जाएगा। इसमें सोडियम क्लोराइड और सोडियम फॉस्फेट पाया जाता है। क्षेत्र देखिए राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार और महाराष्ट्र में। अब इसके लिए देखिए मिट्टी कैसी होनी चाहिए, मिट्टी में ऐसे कौन सी फसल उपयुक्त है ये देखना है। बरसीम, ढेंचा, फलीदार फसलें, ये सारी कहाँ होंगी, लवड़ी और क्षारी मृदा में से क्षेत्रीय नाम से देखिए रेह, कलर, असर, रारूर, थूर, कापी, चोपन, ये नाम याद रखने हैं। बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, काली मिट्टी में ऐसा टिक लगा देते हैं, ये इसका नाम है लवड़ी और क्षारी मृदा का।
नेक्स्ट आती है पीट या फिर दलदली मिट्टी। ये इसमें क्या होता है, जीवी जो जैविक तत्व होते हैं उनकी प्रधानता होगी। उच्च लवणीय फॉस्फेट और पोटास की यहाँ पर कमी होगी। मिलेगी कहाँ पर ये पीट और दलदली? केरल के कोट्टायम, अलापुझा जिले, कृष्णा कावेरी और कच्छ का रन और महानदी के पास। जहाँ भी दलदल है वहाँ पर ये मिट्टी है। और मैंने बताया जहाँ भी तराई वाला क्षेत्र हो जाएगा वहाँ पर क्या होगा, चावल की कृषि की जाएगी। नेक्स्ट आती है काफ़ी इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल में फैली हुई जलोढ़ या फिर खादर या फिर बांगर मृदा, तीनों नाम इसके हैं, जलोढ़, खादर, बांगर। मैंने आपको समझा जब नदर्न इंडियन प्लेन्स मैंने पढ़ाए हैं आपको तो मैंने उसमें खादर, बांगर, भाबर वाला रीजन, तराई, ये सब बताया था ना। तो जलोढ़ मृदा में ही खादर और बांगर, एक नई मिट्टी है और एक पुरानी मिट्टी है। देखिए फैली किसमें है, one forty T, one forty three point one million hectare में ये फैली हुई है। परसेंटेज देखिए सबसे ज़्यादा forty three point three six percentage में यही फैली हुई है। कहाँ कहाँ इसमें देखिए अब क्या क्या है, पोटास की अधिकता है और फास्फोरस की कमी है, दोनों चीज़ याद रखनी है। फैली कहाँ ये मृदा, सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र का पूरा मैदान और नर्मदा तापी का मैदान, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये मृदा फैली हुई है। यहाँ पर होता क्या है, क्या है, ये फसलें याद कीजिए, गेहूँ, मक्का, गन्ना, दालें, सरसों, बरसीम। बरसीम एक प्रकार का चारा होता है। ये सब किसमें होगा, जलोढ़ वाले में। गेहूँ मक्का तो याद ही रखा रखना है। यहाँ पर गन्ना भी बहुत होता है, दालें होती हैं, सरसों होता है, बरसीम जो कि चारा एक प्रकार का, ये सारे आपको याद रखने हैं। लाल मृदा, ये भी दूसरी सबसे ज़्यादा क्षेत्र में फैली हुई मिट्टी है। लाल मृदा है 61 मिलियन हेक्टेयर में फैली हुई मृदा, परसेंटेज 18.49 परसेंट में फैली हुई है। अब देखिए इसमें फेरिक ऑक्साइड होता है, जिस वजह से इस मृदा का रंग कैसा हो जाता है, लाल रंग का। तो लाल रंग चूना फॉस्फेट मैंगनीज के, यहाँ पर चूना फॉस्फेट और मैंगनीज की कमी हो जाती है। फेरिक ऑक्साइड के कारण इसका रंग लाल रहता है। ये क्षेत्र देखिए कहाँ कहाँ पर, पश्चिम तमिलनाडु में, कर्नाटक, दक्षिणी महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, बुंदेलखंड के कुछ क्षेत्र, मिर्जापुर, सोनभद्र, बांसवाड़ा, भीलवाड़ा और उदयपुर, इन सभी क्षेत्रों में लाल मृदा पाई जाएगी। क्षेत्र भी याद कर लीजिए। अब देखिए फसलें यहाँ पर कौन-कौन सी होंगी, तो गेहूँ, कपास, दाल, सभी प्रकार की दालें, तंबाकू, तंबाकू के लिए काफ़ी उपयुक्त है लाल मृदा, ज्वार, बाजरा, सरसों और आलू, इन सभी के लिए लाल मृदा उपयुक्त है। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत में सबसे ज़्यादा मृदा कौन सी पाई जाती है, तो आप क्या बताएंगे, जलोढ़ मृदा पाई जाती है। उसके बाद लाल मृदा, फिर उसके बाद आप काली मृदा बताएंगे, उसके बाद बाकी सारी। तो आपको इस तरह से भी याद रखना है। अब इनके क्षेत्र भी देखिए कहाँ कहाँ पर है, वो लिस्टिंग भी आपको देखते हुए चलना है कि किस क्षेत्र में पाई जा रही है और कौन से तत्वों की कमी है या नहीं है, क्योंकि मैच द फॉलोइंग में प्रश्न बनता है, सामने दे देते हैं रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, किसी तत्व की अधिकता या कमी, और सामने मृदा दी हुई होती है। तो आप कैसे मैच कर पाएंगे जब ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपने देखी हो। तो क्लास तो आपको पूरी देखनी है।
एक बार फिर से देख लीजिए कौन कौन सी मृदा हमने देखी है भारत में मिट्टियों के प्रकार में। तो भूसर और भूरी मृदा है, लेटेराइट है, करेवा है, पर्वतीय है, मरुस्थली है। उसके बाद देखिए लाल और काली है अंतर पर्वतीय, जहाँ पर कोई भी देख रहे हैं अंतर पर्वतीय में चावल होता है, तराई क्षेत्र वाला देखेंगे रीज़न। और हिम क्षेत्र हो गया, हिम क्षेत्र में कृषि के लिए अनुपयुक्त है। फिर काली या रेगुर मिट्टी है, उसके बाद देखिए लवड़ी या क्षारीय मिट्टी, पीट और दलदली भी पढ़ी हमने, जलोढ़ या खादर बांगर, और उसके साथ साथ लाल मृदा। तो ये सारी मृदा हम लोगों ने कंप्लीट की है। ये जो लिस्ट दिख रही है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें आपको काली, जलोढ़ और लाल मृदा तीनों बहुत अच्छे से याद रखनी है। यहाँ पर किस प्रकार की फसल होती है वो भी याद रखना है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और लोगों को भी शेयर करते रहें। इसके साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए कि अदर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए आसानी से। आपको इसके साथ साथ previous year question की सीरीज़ भी मिस नहीं करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। सब्जेक्ट वाइज कंप्लीट हो रही है डेली रात को नौ बजे और ये डे वाइज सीरीज़ आती है जिसमें जीएस का पोर्शन पूरा कंप्लीट कराया जा रहा है तो डेली दोपहर एक बजे। मिलते हैं ऐसे ही और टॉपिक के साथ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।